इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं। नमस्कार दोस्तों, Defence Detective हाजिर है एक और नए वीडियो के साथ। जैसा कि हम सब जानते हैं कि चीन के साथ एलएसी पर हमारा विवाद चल रहा है, तो आज इस वीडियो में बात होगी कि भारत और चीन के इस विवाद के बीच कैसे पाकिस्तान फंस गया है और कैसे CPEC यानी चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का मामला लटक सकता है। लेकिन पहले वही छोटी सी गुजारिश, अगर आपने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दाईं तरफ जो लाल बटन दिख रहा है उस पर क्लिक करें और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस करें, जिससे हमारे हर नए वीडियो की जानकारी आप तक फौरन पहुंच जाए। तो चलिए आपको बताता हूं कि भारत-चीन विवाद में कैसे फंस गई है पाकिस्तान की गर्दन। भारत और चीन के बीच इस विवाद से पाकिस्तान के लोग बड़े खुश हैं। खुश क्यों हैं, इसकी वजह भी जान लीजिए। अब चार लड़ाइयों में तो भारत से वो हार चुके हैं। अब जब चीन और भारत में तनाव पैदा हुआ तो उन्हें लगता है कि चीन अपना दोस्त है और वो भारत से भिड़ गया है तो खुश होना चाहिए। ठीक है भाई, खुश हो लीजिए, लेकिन हकीकत इससे कोसों दूर है। मेरी बातों पर तो आपको यकीन आएगा नहीं, इसीलिए आपके ही देश के एक बहुत बड़े और नामी पॉलिटिकल एनालिस्ट कमर चीमा साहब का एक बयान ढूंढ कर लाया हूं, ध्यान से सुनिएगा।
देखिए, ये मामलात इतने सिंपल नहीं है कि आप कहें कि India और China के हालात खराब हो गए हैं तो जंग के दहाने पे हैं और पता नहीं क्या हो जाएगा। आपको थोड़ा सा एक होलिस्टिक पिक्चर आपके व्यूअर्स के पास आनी चाहिए। भले India और China की 1962 में वॉर हुई, लेकिन जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है यहां पे कभी गोली नहीं चली। वो हमेशा डंडे, पत्थर और इन चीजों का इस्तेमाल करते हैं, जबकि पता है एलओसी पे तो हमेशा बड़ी हैवी फायरिंग और किस तरह इंडियंस करते रहते हैं। और ऊपर से आपने ये भी देखना है कि India और China जो है उनकी जो बायलैटरल ट्रेड है वो 100 बिलियन डॉलर के करीब है और उन्होंने प्लान किया हुआ अगले 500 अरब डॉलर तक इसको लेके जाना है अगले 2 4 5 साल में। सो यहां पे हमें देखना यह है कि ये कॉन्फ्लिक्ट भी है और कोऑपरेशन भी है। ये जो टेक्टिकल लेवल पे, छोटे लेवल पे बॉर्डर पे प्रॉब्लम्स हैं, आपने जो चाइनीज एम्बेसडर India में है सन वेडोंग, उनका बयान सुने, वो कहते हैं dragon and elephant will dance together.
अब तो आप समझ ही गए होंगे कि भारत और चीन के संबंधों में और भारत और पाकिस्तान के संबंधों में जमीन आसमान का फर्क है। लेकिन अब जो मैं बात बताने जा रहा हूं उसे और भी ध्यान से सुनिए। जो लोग भारत-चीन विवाद पर खुश हो रहे हैं, दरअसल वो ये नहीं जानते कि ये विवाद पाकिस्तान के गले की फांस बनता जा रहा है। भारत और चीन मौजूदा विवाद को बिना किसी जंग के सुलझा लेंगे, लेकिन बीच में पाकिस्तान बुरी तरह फंस चुका है। फंसा इसलिए है क्योंकि CPEC प्रोजेक्ट पर संकट के बादल घिर चुके हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि पाकिस्तानी आर्मी के रिटायर्ड जनरल अमजद शोएब खुद कह रहे हैं।
एक एक परेशान कुन वहां पे मसला नजर आता था, वो ये कि वहां पे तकरीबन आठ किलोमीटर के फासले पे अगर एरियल हम लें वहां से उसको मापें तो तकरीबन आठ नौ किलोमीटर के फासले पे कराकोरम हाईवे है जो पाकिस्तान की, जो आप कह लीजिए कि चीन के साथ हमारा बेसिक लिंक है और CPEC आगे बन रहा है वहां पे। अब चीज ये है कि इसमें जहां तक CPEC को स्टॉल करने का चक्कर था या आप गिलगित बल्तिस्तान पे अगर कोई निगाह रखी हुई थी तो उसमें तो अमेरिका की मर्जी शामिल थी। आपको याद होगा कि अमेरिका ने पहले कभी बात नहीं की थी, लेकिन इसके बारे में उन्होंने कहा था कि जनाब ये CPEC तो गुजर रहा है वहां पे एक मुतनाज़ा इलाके में से। ये आपको जहन में रखना चाहिए कि अमेरिका किसी न किसी शक्ल में इस मामले में India को सपोर्ट करेगा।
Very interesting.
देखिए, भारत का एतराज़ कानूनी रूप से भी सही है, क्योंकि गिलगित बाल्टिस्तान भारत का इलाका है जिस पर पाकिस्तान अवैध रूप से कब्जा जमाए बैठा है। पाकिस्तान ये अच्छी तरह जानता है कि अगर कल को भारत-चीन विवाद बढ़ता है तो CPEC प्रोजेक्ट के रूप में अपनी आवाम को जो झूठा सपना दिखा रहा है वो सपना टूट जाएगा।
अब China जो है यूं समझे सर है, ये पूरी दुनिया धड़ है, ये गर्दन पाकिस्तान है और गर्दन CPEC की लाइन है।
ठीक है, ओके ओके,
तो ये गर्दन पे को बैठ गए तो खत्म। तो अब वो Laddakh वो गर्दन का सिरा है जिस पे India को बिठाने की कोशिश की जा रही है।
समझ गया।
और आप अंदाजा करें कि अगर China के बॉर्डर पे तोपें खड़ी खड़ी हो तो 24 किलोमीटर तक तो गोला आम जाता है ना।
बहुत सेंसिटिव है ये जगह। जी बिल्कुल,
इसका रिजल्ट क्या निकलेगा?
ये बता।
एक ही निकलेगा कि India पाकिस्तान पे हमला करेगा। जो हम रोज से कह रहे हैं ना, हम रोज हम कह देखा जिस देखो जैसा पाकिस्तान India हमला करेगा ना तो आलमी ताकत ब ब ब ब करके पहुंचेंगे कि चुप करो यहां, पीस करो, वरना ये तो पागल हैं, ये तो बम चला देंगे।
अच्छा, और China क्या करेगा? ठीक है, ओके, ठीक है।
और जब इंटरनेशनल फोर्सेस वहां पहुंचेंगी सन, तो ये इलाका कम से कम पांच सात साल के लिए डिस्टर्ब हो गया ना, डिस्टर्ब हो गया ना।
CPEC कंप्लीट होता हुआ नजर आ रहा है इस मीनवाइल?
मुझे बहुत बड़ी ये, ये, ये साल गुजर जाए ना सही तरह तो बड़ी बात है।
ठीक है, अच्छा।
मैं सही कहता हूं, इस साल के अंदर India ने ये करना ही करना है।
दौलत बेग ओल्डी को एक आम मुकाम से इन्होंने एक ब्रिगेड साइज से ज़्यादा बड़ी एक ना सिर्फ कैंट बनाया, वहाँ पे एक एयरपोर्ट बनाया। अब यहाँ से ना सिर्फ ये कि अक्साई चिन वगैरह पे हमला किया जा सकता है, के के एच पे हमला किया जा सकता है, लेकिन जो क्या दूसरी जो खबर जो ये थी, CPEC को डैमेज किया जाए तो China का जो रास्ता है न सिर्फ पाकिस्तान से कट जाएगा बल्कि वस्ती एशिया रियासतों से कट जाएगा, और थोड़ा सा अगर ऊपर नॉर्थ से जाएंगे तो फिर वो रूस के साथ मसाइल बन जाएंगे, उसके
ये अपनी हैवी मशीनरी यहां पे ला सकते हैं। तो China के लिए CPEC बेकार हो जाएगा और पाकिस्तान के लिए भी वो सिर्फ एक सड़क रह जाएगी।
एक सड़क रह जाएगी सारी।
पाकिस्तान जो CPEC CPEC कर रहा है ना, वो खुद उसके लिए कितना खतरनाक है, इस बात को वहां की आवाम नहीं समझ रही, क्योंकि उसे सरकार की तरफ से जो सब्ज बाग दिखाए गए हैं वो उन पर खुली आंखों से यकीन कर रहे हैं। तो मेरे पाकिस्तानी दोस्त जो चीन के साथ अपनी दोस्ती के बारे में बताते हुए थकते नहीं हैं, उनके लिए पहले आपके ही न्यूज़ चैनल की एक रिपोर्ट दिखाता हूं, फिर पाकिस्तानियों की ही जुबानी झूठे CPEC की पोल पट्टी भी खोलता हूं।
पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद करने वाले पांच चीनी इंजीनियर्स को मुल्क बदर कर दिया गया। चीनी इंजीनियर्स का बगैर सिक्योरिटी कैंप से ना निकलने देने पर एहलकारों से झगड़ा हुआ था। चीनी बाशिंदों ने एहलकारों को थप्पड़ मारे और सरकारी गाड़ी पर चढ़ गए थे। इंक्वायरी रिपोर्ट में कसूरवार पाए गए।
तो चीनियों की नजर में पाकिस्तान की औकात क्या है, यह आपको साफ नजर आ गई होगी। CPEC के जरिए किस तरह चीन पाकिस्तान को अपना गुलाम बना रहा है, यह समझने के लिए पहले थोड़ा सा CPEC के बारे में जान लेते हैं। सात साल पहले चीन ने इस प्रोजेक्ट की घोषणा की थी। मकसद पाकिस्तान और मध्य एवं दक्षिण एशियाई देशों में अपना प्रभुत्व बढ़ाना है। उस वक्त इस प्रोजेक्ट की लागत करीब 46 बिलियन अमेरिकी डॉलर थी, जो 2017 तक बढ़कर बासठ बिलियन डॉलर हो चुकी थी, यानी तीन साल में ये और ज्यादा बढ़ गई होगी। आधिकारिक आंकड़ों के मुताबिक CPEC में 80 फीसदी इन्वेस्टमेंट चीन और पाकिस्तान का ज्वाइंट वेंचर है, जबकि 20 फीसदी कर्ज के रूप में दिया गया है। यह जो 20 फीसदी पैसा चीन ने पाकिस्तान को कर्ज के रूप में दिया है, वो पाकिस्तान की जीडीपी का करीब छह फीसदी है। कर्ज देने वालों में मुख्य रूप से चीन के तीन बैंक हैं, Exim Bank of China, China Development Bank और Industrial and Commercial Bank of China Limited. अब कर्ज का तो मतलब ही होता है कि भाई उसे सूद समेत लौटाना भी होगा। हालांकि पाकिस्तान का दावा है कि उसे बेहद कम यानी करीब दो फीसदी के आसपास इंटरेस्ट रेट पर कर्ज मिला है। लेकिन पाकिस्तान में कुछ लोग हैं जो जानते हैं कि CPEC के नाम पर मिला ये कर्ज पाकिस्तान के गले का फंदा बनने जा रहा है।
क्या CPEC पाकिस्तान को फ़ायदा देगा या नहीं? डॉक्टर साहब,
आई थिंक बड़ा <clears throat> बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। अगर आप सही तरीके से करें तो बेइंतहा फ़ायदा देगा, अगर आप गलत तरीके से करें तो वही जो है वो आपके गले में में फंदा बन जाएगा।
हम कैसे कर रहे हैं अभी?
आई थिंक इस वक्त हम, और ये तो आईएमएफ की रिपोर्ट में भी आ गया है कि अगर आपकी एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ेंगी, अगर आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी, तो ये जो लाइबिलिटीज़ आप ले रहे हैं, कर्ज़े जो ले रहे हैं, जिस तरह की इन्वेस्टमेंट आप ले रहे हैं, ये आपका वबाल जान बन जाएगी, आप इसको सर्विस नहीं कर सकेंगे।
असल बात तो ये है कि CPEC तो पाकिस्तान के गले की हड्डी बन चुका है, क्योंकि पूरी दुनिया जानती है कि चीन अपने कर्ज को कैसे वसूलता है। वो जिन जिन जगहों पर डेवलप करके देता है, अगर उसमें लगा उसका पैसा वापस नहीं मिला तो उन जगहों पर उसका कब्जा हो जाता है, जैसा इसने श्रीलंका और मालदीव में किया। ना सिर्फ जगहों पर कब्जा करता है, बल्कि उससे होने वाली कमाई पर भी चीन का अधिकार हो जाता है। इससे होने वाले नुकसान के बारे में अमेरिकी डिप्लोमेट एलिस वेल्स भी पाकिस्तान को बता चुकी हैं। पाकिस्तानी अखबार डॉन ने बाकायदा इस पर रिपोर्ट भी छापी थी।
वहीं पाकिस्तानी मीडिया ने भी इस खबर को प्रमुखता से उठाया था।
अमरीका की जनूबी और वस्त एशियाई उमूर की नायब सेक्रेटरी एलिस वेल्स ने अपनी एक तकरीर में पाक चीन इक्तिसादी राहदारी मंसूबे पर बात करते हुए कहा कि पाकिस्तानियों को CPEC की शफाफियत के हवाले से सवालात उठाने चाहिए। एलिस वेल्स के मुताबिक CPEC की वजह से पाकिस्तानी मईशत को उस वक्त नुकसान पहुंचेगा जब चार से छः साल के बाद पाकिस्तान को कर्ज़ों की मद में अदायगियाँ करना पड़ेंगी।
CPEC's most expensive single project is upgrading the railway from Karachi to Peshawar. When the project was initially announced, the price was set at $8.2 billion. In October of 2018, Pakistan's railway minister announced that they had negotiated the price down to $6.2 billion, a savings of $2 billion, and he explained Pakistan's a poor country, we can't afford the huge burden of these loans. But recent media reports claim the price has now risen to $9 billion. So why doesn't the Pakistani public know the price for CPEC's most expensive project or how it's being determined? On debt, what are the long-term effects in Pakistan of Chinese financing practices, and what are the burdens that have fallen on the new government to manage, with now with an estimated $15 billion in debt to the Chinese government and another $6.7 billion in Chinese commercial debt? Because it's clear, or it needs to be clear, that CPEC is not about aid. This is almost always the form of loans or other forms of financing, often non-concessional, with sovereign guarantees or guaranteed profits for Chinese state-owned enterprises that are repatriated to China. Now, together with non-CPEC Chinese debt payments, China is going to take a growing toll on the Pakistan economy, especially when the bulk of payments start to come due in the next four to six years. Even if loan payments are deferred, they're going to hang over Pakistan's economic development potential, hamstringing Prime Minister Khan's reform agenda. On transparency, the lack of transparency can increase CPEC costs and foster corruption, resulting in an even heavier debt burden for Pakistan.
पाकिस्तान के भी भीतर खाने में यह बात समझ आ गई है। शायद यही वजह है कि इमरान खान की सरकार में प्रोजेक्ट की रफ्तार धीमी पड़ गई है। पिछले साल सितंबर में पाकिस्तान के वाणिज्य मंत्री अब्दुल रजाक दाऊद ने रिव्यू कराए जाने तक प्रोजेक्ट को स्थगित करने का प्रस्ताव दे दिया था। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि अगस्त 2019 में इसमें करप्शन की जांच के लिए पाकिस्तान सरकार ने कमेटी बनाई और कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में साफ साफ बताया कि इसमें बड़े बड़े घपले हो रहे हैं।
अगर बिजली में इन्वेस्टमेंट आ रही है और उस बिजली वो बिजली लेट से दस रुपए की आप बनाएंगे एक यूनिट और उसके बाद उसको आप तीस परसेंट लॉसेस भी होंगे तो वो जब इंडस्ट्री के पास पहुंचेगी वो तेरह रुपये की पड़ जाएगी और बाकी दुनिया जो है बिजली तीन चार रुपये पे लेगी, तो आपकी इंडस्ट्री नहीं अफोर्ड कर सकेगी ये बिजली लेना, और ना फिर आपकी वो जो रिकवरी होगी आपकी इंडस्ट्री की वो तो नहीं होगी।
बाय द वे सोलर वो सतारह रुपये यूनिट ले रहे हैं।
सोलर वो सतारह रुपये ले रहे हैं और सोलर यूएई में आप तीन रुपये का ले रहे हैं। मैक्सिको ने अभी चार रुपये का सोलर का किया है, हिसाब किताब हम सतारह अठारह रुपये पे लिए हैं और प्रोजेक्शन ये है कि अगले दस साल में सोलर एक रुपये पे आ जाएगा।
तो हम सत्रह रुपये का क्यों ले रहे हैं China से?
हम क्योंकि हमने उसको ना डिज़ाइन उसका देखा है, ना हमने देखा है क्या क्वालिटी उसकी क्या है, पता नहीं जो भी उसके और उसमें जो घपले हैं वो अलग की अलग बात है, उसकी फाइनेंसिंग हमने बहुत एक्सपेंसिव कर रखी है। सो I think कि बेसिकली आपका जो ओरिजिनल क्वेश्चन है कि CPEC फंदा है हमारे लिए या हमारी रिहाई है into from poverty, it depends on कि हम उससे क्या करना चाहते हैं और कैसे करना चाहते
जब हमारी इंडस्ट्री बंद हो रही है, जब हमारा प्रोडक्शन ख़त्म हो रही है, जब हमारी एनर्जी जो है वो आउट ऑफ रीच हो रही है, तो वो किस तरह से मेरे लिए खुश आइंद बात?
हैं। देखें, बड़ी सिंपल बात है, अगर हुकूमत आपको बिजली देगी पंद्रह रुपये में और आप ख़ुद बिजली बना लेंगे तीन रुपये में, तो आपको पागल कुत्ते ने काटा कि आप हुकूमत की बिजली लेंगे। हुकूमत की बिजली उसी वक्त आप लेंगे अगर हुकूमत आपको तीन रुपये वाली बिजली लगाने से रोक देगी, और इस वक्त वो रोका जा रहा है कि मैं अगर अपना बिजली बनाना चाहता हूँ और मैं जाके उसको ले आता हूँ तो मैं नहीं कर सकता अंडर द लॉ।
दरअसल चीन ये जानबूझकर करवा रहा है, जिससे ना सिर्फ कमजोर पाकिस्तानी अर्थव्यवस्था में उसकी घुसपैठ हो जाए, बल्कि उसके ऊपर उसका पूरा कंट्रोल हो जाए। और एक बार चीन का पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर कंट्रोल हो गया तो समझ सकते हैं कि उसे गुलाम बनाना कितना आसान है। यही नहीं, चीन पाकिस्तानी सेना में मौजूद भ्रष्ट अधिकारियों को भी फायदा पहुंचा रहा है, जिससे बाद में वो अपनी मर्जी के हिसाब से उससे काम करवा सके, क्योंकि वो जानता है कि अगर पाकिस्तान में किसी की चलती है तो वो सिर्फ और सिर्फ आर्मी है। इसका खुलासा खुद अमेरिका में पाकिस्तान के एम्बेसडर रहे हुसैन हक्कानी ने भी की है।
Prime Minister Imran Khan went to Beijing hoping to get a financial package. Uh, he did not get one. Instead, he was told what Pakistan needs to do to fulfill China's expectations. China clearly no longer wants to tell Pakistan that it loves Pakistan unconditionally. Instead, it wants Pakistan to understand what concerns China has about Pakistan's direction. China wants Pakistan uh, to be its ally, especially in uh, rivaling India in South Asia, but it does not want Pakistan to muddle through In its economic and political decision making.
यही नहीं, अभी इसी साल 18 मई को द डिप्लोमेट में हुसैन हक्कानी की एक रिपोर्ट भी छपी है, जिसमें उन्होंने बताया कि CPEC के जरिए चीन की असली मंशा क्या है और पाकिस्तान को यह कितना भारी पड़ने वाला है। हुसैन हक्कानी इसमें लिखते हैं कि पाकिस्तान की जनता, जिसे यह हमेशा बताया गया कि चीन सबसे भरोसेमंद दोस्त है, उन्हें यह जानकर झटका लगेगा कि चीन कारोबार में कोई रहम नहीं दिखाता है। हक्कानी ने भी पाकिस्तान सरकार की report committee for power sector audit, circular debt reservation and future road map का हवाला देते हुए इसमें हो रहे घपलों और चीनी मंसूबों की जानकारी दी है। उन्होंने श्रीलंका और मालदीव के साथ चीन ने जो किया उसका भी जिक्र किया है। लेकिन मुझे लगता है कि इतना सब कुछ सामने होने, जानने और समझने के बावजूद पाकिस्तान चीन के जाल में फंसता जा रहा है। चीन को भी पता है कि उसकी हर चाल की खबर भारत को है, इसीलिए वो भारत के ऊपर दबाव बनाने की रणनीति से काम कर रहा है। लेकिन जिस तरह से भारत Laddakh में एलएसी पर और डिप्लोमेटिक लेवल पर जवाब दे रहा है, उससे चीन समझ चुका है कि भारत पर अब यह दबाव की रणनीति काम नहीं करने वाली। चीन जानता है कि भारत को मौका मिल गया तो उसे अक्साई चिन पर से अपना अधिकार छोड़ना होगा, और अगर अक्साई चिन भारत ने वापस ले लिया तो काराकोरम हाईवे पर भी पाकिस्तान का कंट्रोल नहीं रह जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको Defence Detective का ये एपिसोड पसंद आया होगा। ऐसी ही दूसरी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और साथ में लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें। जल्दी ही एक और वीडियो के साथ हाजिर होता हूं, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।